नमस्कार व्यूवर्स, ऐना के Rasoi-ghar में आप सबका स्वागत है। व्यूवर्स, आज बड़े दिनों बाद मैंने चूल्हे पर, वो भी मिट्टी के बर्तन में खीर बनाई है। तो आप देख ही रहे हो क्या हाल हो रहा है मेरा इस समय। तो ये जब पहली बार खीर उबलती है तो शायद ऐसा ही होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मिट्टी की जो हांडी है ये मैं अभी लाई थी, इसे तीन चार दिन मैंने पानी में डिप करके रखा और इसमें थोड़ा पानी उबाला। अब इसमें खीर बनाने जा रही हूँ। तो मैंने इसमें घी डाला हुआ है, साथ ही इसमें तीन इलायची, दो लौंग और आधा चम्मच सौंफ। तो इसका तड़का दूँगी मैं खीर में। तो इसमें घी गर्म हो गया है, दो चम्मच मैंने घी डाला है। अब ये तीनों चीज़ें मैं एक साथ इसमें डाल रही हूँ। जस्ट हल्का सा फ्राई ताकि करूँगी ताकि इसमें अच्छी से खुशबू आ सके। तो वैसे तो चूल्हे पे बहुत बना मतलब शौकिया तौर पे खाना हर साल बनता है, कभी अंगीठी पे तो कभी बारबेक्यू पे। तो इस बार ये चूल्हा प्रॉपर है और अभी नया है, तो आज पहली बार हांडी में बना रहे हैं। तो खीर कहते हैं ना, पहली बार जब कुछ बनाओ नए बर्तन में तो मीठा बनाना चाहिए, तो आज मैं खीर बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने इसमें दो ढाई लीटर दूध डाल दिया है और बस अब पकने रखा है। तो अब बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है कि मिट्टी के बर्तन में बनेगा कैसा। हमेशा रोटी बनाई है तो तवे पे बनाई है, बाकी कढ़ाई में सब्जी बनाई है या जो भी है, लेकिन मिट्टी के बर्तन में पहला एक्सपीरियंस है। चलिए इसे मैंने ढक दिया है। चूल्हा काफ़ी अच्छा जल रहा है। अब डर भी लग रहा है कि कहीं ये उबल ना पड़े, और जैसा कि आपने देखा वो उबल ही गया था और ये अब उबलने लगा है। तो इस समय अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इस खीर में, और मुझे बहुत डाउट था कि इसमें घंटों लग जाएँगे खीर बनने में, पर अब जब क्योंकि मिट्टी के बर्तन में खीर बनाई है तो ये पता चल गया कि ये देर से तो गर्म होता है, लेकिन जब एक बार गर्म हो जाए तो ये ठंडा बहुत देर में होता है। और खीर जो कि नॉर्मल मैं जब बनाती हूँ तो 45 मिनट आराम से लग जाते हैं, बल्कि कई बार ज़्यादा भी, क्योंकि सिम पे वो सिकती रहती है। तो ये मोटा बर्तन होने की वजह से इसमें जो इसकी सिकाई है वो बहुत अच्छी लगती है। मतलब ठीक 35 मिनट में ये खीर बन के तैयार हो गई। तो फिर इस समय मेरे साथ यही हुआ गड़बड़। गैस पर जब ऐसा होता है तो मैं सिम कर देती हूँ। अब सिम करने का समझ नहीं आता, फिर मैंने लकड़ियाँ बाहर निकाली और ये दूध का भोग लग गया चूल्हे को। तो चूल्हे को लगा होगा कि शायद मैं खीर नहीं खिलाऊँगी, तो आज उसको भोग लग गया। तो अब दूध शांत हो चुका है और काफ़ी कुछ ये गाढ़ा हो चुका है और बहुत जल्दी, मतलब 35 मिनट में खीर बनना मेरे लिए तो बड़ी आश्चर्य की बात है और अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा इसको लेके।
तो ये देखिए, दूध भी बड़ी जल्दी कड़ गया इसमें और मलाईदार खीर नहीं, ये रबड़ीदार खीर तैयार हुई है इससे। और देखिए, चावल भी बड़ी जल्दी गल गए हैं। तो इसमें क्या है कि मोटा होने के कारण जो इसका सेका है, यानी आँच है, वो अच्छी लगती है। वो बहुत इसमें ना जलने का कोई वो नहीं है डर। ये मुझे इस बार एक्सपीरियंस हुआ कि जो खीर बना रही हूँ, तले में बिल्कुल भी नहीं लगी है और सब तरफ़ बराबर से सिक रही है। और हांडी में पकाने से आँच वेस्ट नहीं होती, बिल्कुल अंदर ही अंदर घुट के मलाईदार खीर तैयार हुई। तो जब इसमें एक उबाल आया, उसके बाद मैंने इसमें चावल डाल दिए थे और धीरे धीरे पकते हुए। अब जब इसको कम करना होता है तो मैं लकड़ियाँ थोड़ी बाहर निकाल देती हूँ तो उसकी आँच कम हो जाती है। फिर लगता है कि थोड़ी ज़्यादा ठंडी हो गई तो लकड़ी दोबारा बस से लगा देती हूँ। तो इस तरह से एक खीर आज बन रही है। तो बस ये देखिए कितनी बढ़िया सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है इसमें से। मिट्टी के बर्तन में पकाने का वाकई अलग एक्सपीरियंस है, टेस्ट तो होगा ही इसका बहुत बढ़िया। तो देखिए कितनी जल्दी ये गाढ़ी हो गई है। अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। इसे पकते हुए इस समय 25 मिनट हुए हैं। तो चीनी डाल के भी मैं बिल्कुल, क्योंकि अब आँच ख़त्म हो रही है चूल्हे में, तो जितनी देर है उतनी देर मैं इसे छोड़ दूँगी इस पर, ताकि और भी अच्छे से, क्योंकि अभी चीनी डाली है तो शायद थोड़ा पानी छोड़ेगी चीनी। और देखिए ये बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, बहुत आई, और मैं बहुत खुश हूँ इसे आज बना के। और देखिए इस खीर में स्मोकी फ्लेवर भी आ रहा है। और ये देखिए, है ना, गाढ़ी गाढ़ी। इनफैक्ट इसमें सौंफ इलायची का जो फ्लेवर है ना, उसकी खुशबू बहुत अच्छे से मतलब आ रही है इसमें, क्योंकि छोटा मुंह होने की वजह से ना खुशबू इसमें सिमट गई। नहीं तो खुली खीर जब हम पकाते हैं तो ये सब खुशबू इतनी नहीं आती है। और ये बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस हो रहा है मेरा। चलिए इसमें ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं और इसे एक बार अच्छे से चला लेते हैं। दादी नानी कहा करती थी कि तुमने वो टेस्ट ही नहीं लिया चीज़ों का जो हमने लिया उस समय में। शायद इन्हीं मिट्टी के बर्तनों में खाना बनता था तो स्वाद पूरा का पूरा इसमें रहता था। और आजकल स्टील और उसमें बनता है खाना एल्युमिनियम में तो टेस्ट नहीं रहता है। देखिए कितनी बढ़िया सी खीर बन के तैयार है। तो व्यूवर्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और लीजिए हमारी खीर बन के तैयार है। अब इसे भगवान को भोग लगाएंगे क्योंकि पहली बार इस बर्तन में मीठा बना है। देखिए कितनी गाढ़ी और मलाईदार नहीं, रबड़ीदार खीर बनकर तैयार हुई है। चलिए इसका भोग लगा लेते हैं। और अब इस हांडी में जब खीर निकल जाएगी तो इसमें गाजर का हलवा बनेगा, क्योंकि इस हांडी के अंदर दूध थोड़ा चिपक भी गया है, तो वो गाजर का हलवा जब बनाएंगे तो वो उसमें यूज़ हो जाएगा। Viewers, thank you for watching. Bye.